साउधियरीप्या एक बहुत ही खूबसूरत देश है जिसमें अनेकी खूबसूरत इमारते हैं और जिंदगी काफी हसीन है तौदिय अरेबिया कुछ सालों में भारत का एक काफी ही अच्छा दोस्त बन गया है और भारत की कई चीजें वहाँ पर पॉपुलारिटी हासल कर रही है और उन में से एक है योगा योगा का इतिहास भारत से जुड़ा हुआ है योगा की नीव भारत ने ही रखी थी और उसको आगे भी भारत ने ही बढ़ाया योगा जिन्दगी जीने का सही रास्ता दिख लाता है योग के जरीए लोग स्वस्त और खुश रह सकते हैं और इसी कारण से काफी मुलकों ने अपने यहां योगा को एक उच्च आउदा दिया है और उन में से एक है साओधी अरेबिया साओधी अरेबिया एक ऐसा देश है जहां पर आज योगा को एक स्पोर्ट के जैसी रेकागोनेशन मिली है और यह सब हुआ है तो सिर्फ एक फीमेल योगा टीचर नौफ मरवाई के कारण जी हां एक फीमेल योगा टीचर वो भी साओधी से साओधी का यह एक बहुत बड़ा कदम है फीमेल एमपावर्मेंट के लिए नौफ मरवाई साओधी की पहली योगा टीचर बनी है और इसी के बाद से ही नौफ मरवाई साओधी की प्रिंसेस रीमा बिंट बंदर की मदद से योगा को रोयल कांसिल का एक ओफिशिल एक्टिविटी बनाने में लगी हुई थी और 25 नवंबा को इसको मन्सोरी भी दे दी गई आज योगा साओधी के ओफिशिल स्पोर्ट्स में शामिल हो गया है जो कि भारत के लिए काफ़े गर्व की बात है नौफ मरवाई को बचपन से ही योगा में काफ़े दिलचस्पी थी उनके पिता एक मार्शल आर्ट्स ट्रेनर थे और उनसे ही नौफ को योगा करने की प्रेड़ना मिली और आज उन्होंने इसको इतना आगे बढ़ाया देखा जाये तो साओधी में हालात बदल रहे है आज वो दुनिया के हर अच्छाई को अपने देश में जगह दे रहा है साओधी का ये रुख भारत के लिए एक दोस्ती के हाथ जैसा है जिसके मदद से भारत को मेडल इस्ट में काफी अच्छी पहचान मिलेगी तो दोस्तों आपको करीब वीडियो अच्छी लगी हो और इस तरह की वीडियो देखना पसंद करते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना क्योंकि इस तरह की वीडियो में अक्सर अप्लोड करते रहता हूं और शायर आप इसे देखना भी पसंद करते हो तो यार सब्सक्राइब कर दो क्योंकि आगे और भी मनुरंजक और मिस्टेरियस चीज आने वाली है